मुझे हमेशा ये लगता था कि maximum लोग weight loss करने के चक्कर में परेशान है बट अब लोगों के comments और messages देखकर ये लग रहा है कि weight gain करने के ये भी कुछ कम परेशान नहीं है दुबले पतले लोगों को देखकर तो यही feeling आती थी कि कितने खुश नसीब है ये लोग जो weight gain नहीं करते जो चाहे खाये कोई फरह नहीं परता बट उन लोगों से बात करके पता चला कि कितने उत्सुप्त है वो weight gain करने के लिए मैंने जाना कि जितना weight loss करना मुश्किल है उतना ही weight gain करना भी मुश्किल है ओवरवेट और अंडरवेट दोनों को ही बिमारियां जल्दी घेटती है एक healthy person वही है जिसका weight नॉर्मल हो ideal है जैसे weight loss के लिए lifestyle में changes लानी पड़ती है ऐसे ही weight gain करने के लिए भी diet और lifestyle में changes लानी पड़ेगी खाना तो अच्छा खाना ही पड़ेगा calories भी अधिक लेनी पड़ेगी लेकिन junk और fried food वाली नहीं क्योंकि उससे केवल fat बढ़ेगा मसल मास नहीं fat बढ़ेगा तो बिमारियों को नियोता देगा so always prefer to eat nutritious food तो जानते हैं ऐसे food items के बारे में जिने add करकर हम अपने weight में कुछ kilos सो बढ़ाई सकते हैं बस करना आपको यह है कि आपको अपनी diet में उन चीजों को add करना है जिनसे आपको calories के साथ साथ nutrition भी मिले यानि आपकी diet balanced diet होनी चाहिए जिसमें fat, carbohydrates, protein, vitamins and minerals सब को full fat dairy products like milk, yogurt, cheese, butter लें अगर milk सूट ना करता हो तो आप soya milk ले सकते हैं इनसे आपको पूरे nutritional benefits मिलेंगे अकसर हम लोग fatless dairy products लेते हैं और butter भी सूम सूम कर खाते हैं कि कही weight न बढ़ जाए but you are lucky कि आप बिना किसी चिंता के खा सकते हैं इस बात का ध्यान रखें कि बहुत अधिक quantity में fat लेना भी heart के लिए ठीक नहीं जैसे weight loss में calorie intake कम होनी चाहिए ऐसे weight gain के लिए अधिक calories लेनी पड़ेंगे हाँ अगर आप किसी कारण एक ही time में बहुत अधिक नहीं खा सकते तो आपको हर 2 गंटे के बाद कुछ ना कुछ खाते रहना चाहिए जिसमें calories अधिक हो फोड़ी फोड़ी देर बाद खाने से आपकी भूप बढ़ेगी आपका खाने को मन करेगा और weight gain के chances भी बढ़ेगे Eat protein rich diet जो आपके muscle mass को बढ़ा है अंडे एक अच्छा source है प्रोटीन का और सस्ते भी होते हैं इसके इलावा fish, chicken, red meat इनमें भी प्रोटीन काफी मात्रा में होती है Vegetarians nuts ले सकते हैं मूपली, बदाम, काजू, पिस्ता, अक्रोट then dry fruits like kishmish, khumani, etc. इत्मनान से खाएं हर रोज kishmish खाने से आपका weight बढ़ सकता है क्योंकि ये nutrients का बंढ़ा है और इसमें calories भी काफी मात्रा में होती है अतलब थोड़ी से कishmish आपको काफी calories दे देती है और quality calories ही तो चाहिए आपको पूरा दिन चुस्त वूर्थ रखने के लिए आपके immune system को strong रखने के लिए milkshakes like banana shake, mango shake में नट्स मिलाकर पीना भी वदन बढ़ाने में मददगार होगा नट्स में high quality protein होती है जो heart health के लिए बढ़िया है और weight gain करने के लिए इसके इलावा soya, bean, rajma, दालों आदी में भी प्रोटीन और अन्य पॉष्टिक तत्व पाए जाते हैं peanut butter is also a healthy and tasty choice इसे whole wheat bread पे लगा के खाए मज़ा आ जाएगा और मज़े के साथ साथ वजन बढ़ाने में भी मदद करेगा carbohydrates भी प्रयापत मात्रा मिले rice lane, preferably brown rice then whole grains, oats, pasta, noodles इन सब को खूँट सारी सबजियों में mix करके खाए grilled और baked आलू भी अच्छा सोर्स है carbohydrates का वजन बढ़ाने के लिए कोशिश करेंके इसे चिलके समेथ खाए ताके इसके nutrients का पूरा फाइदा ले से fruits like banana, mango, pineapple and grapes are full of vitamins and nutrients and best for gaining weight अनार्ट के दाने खाएं या juice पिएं इससे आपकी भूप भड़ेगी और आप अच्छे से खापा होगी weight loss में खाने को बनाना के साथ replace करने के लिए कहा जाता है लेकिन weight gain करने के लिए खाने के बाद इसे खाना फाइदे मन दें fresh fruit juices and smoothies are best for gaining weight अच्छी balanced diet के साथ-साथ exercise, yoga और weight lifting भी जरूर करनी चाहिए खाने को अच्छे से चबाकर उसे पूरी तरह दैरिश करें अच्छी नीन लेकर बाड़ी को पूरा rest दें खाने के time में अधिक gap ना दें और time पे खाएं unhygienic और junk food avoid करें alcohol और cigarette ना ही ले तो बढ़िया है खाने से पहले पानी न पिएं इससे आपका बेट जल्दी बढ़ जाएगा और आप कम खापा होगे कम खाएंगे तो कम calories लेंगे खाने के बाद चाए और coffee भी avoid ही करें अगर आपका बेट किसी बीमारी के कारण कम हो रहा है या हुआ है तो डाइट चेंज करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसर्ट जूर करें अगर आपका दूबला पतला होना जैनेटिक है तो हो सकता है आप बेट गेन ना कर पाएंगे लेकिन ट्राइ करने में कोई पुराई नहीं कम से कम नुट्रिश्यस खाने से आप हेल्थी तो रहा पाएंगे अपने बेट को रेगुलरली चेक करते हैं ताकि आपको साथ साथ पता चलता रहे है कि आपकी वेट गेन करने की कोशिश रंग ला रही है कि नहीं एक सिंपल सापंडा याद रखें कि अगर आपकी डेली गेलरी इंटेक रिक्वायर्मेंट 2,000 है तो आपको 500 एक्ट्रा गेलरी चाहिए वेट गिन करने के लिए यानि 2,500 के लिए खाने से पहले आपको खुद को अपने आप से पूछना होगा कि जो मैं खा रहा हूँ या रही हूँ वो मेरी हेल्थ के लिए बढ़िया है कि नहीं क्या इस खाने को खाने से मेरी बॉड़ी को वो सब कुछ मिलेगा जिसके लिए मैं एफ़र्ट कर रहा हूँ क्या ये खाना मेरी ग्रोथ और ड्वेलमेंट में रुकावट तो नहीं बस इतना सफिशेंट आपने आपको चेक करने के लिए अगर तो आपकी priority होगी weight gain करने के लिए फिर तो आप अपने खाने पीने को लेकर particular रहोगे ही और अपने goal को अचीव भी कर पाओगे यसे weight loss के लिए patience आईए ऐसे ही weight gain करने के लिए भी patiently routine follow करना पड़ेगा My best wishes are with you Stay healthy, stay blessed हमारी और वीडियो के लिए हमारे YouTube चैनल पे जाएए सब्सक्राइब प्रेस कीजिए और फिर स्क्रीन के रीचे इस turn on बटन को प्रेस कर दीजिए अगर आप पहले से ही सब्सक्राइब हैं तो इस bell वाले icon को प्रेस कर दीजिए और वो change होके ऐसा हो जाएगा इस से हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी सबस्क्राइब तक जाएगी